नमस्कार दोफ्टों आज का जो हमारा विश्य है वह है भ्रह्म महूरत में जैसे ही आप जागते हैं तो बैड पर आप लेटे लेटे या बैड पर ही आप बैठ कर ऐसे तीन बार अगर आप अपनी इच्छा को बोलते हैं तो वो उसी समय पूरी हो जाती है उसे समय नहीं लगता तो वो कैसे करें ऐसा कि जिससे आपकी कोई भी इच्छा हो चाहे वो भौतिक वस्तों की कोई इच्छा हो चाहे वो रिलेशन्शिप की कोई हो या अन्य कोई भी दुनियावी कोई भी आपकी इच्छा हो वो या आपके अध्यात्मिक इच्छा है कोई अध्यात्मिक सतर में कहीं आगे बढ़ना चाहते है या उस से लेटिड कोई भी इच्छा है तो वो सब पूर्न हो जाएंगी अगर आपको ब्रहम मूरत में इस तरह से तीन बार बोलेंगे तो दोस्तों इसके विशे में पूरी जानकरी से आपको हम बताने जा रहे हैं तो वीडियो में आंथ तक बने रहें ताकि आप भी इसका रहसे जान पाए और आप भी इस संसार के जो भोग बिलास और उसा धियात्म को पासके दोस्तों आप सभी का हम स्वागत करते हैं अपने चैनल में आत्मा से परमात्मा का सफ़त दोस्तों पहले हम ब्रहम हूरत का समय जान लेते हैं जैसे तो ब्रहम हूरत का समय तीन से पांच कहा जाता है लेकिन आप फिर भी तीन बज के 36 मिनट से ये समय शुरू होता है और ये सुबा के पांच बज के 30 मिनट तक ब्रह्मूरत का समय रहता है अगर आप किसी और देश में रहते हैं जिससे आपको इन समय का नहीं पता लग रहा है वी कौन सा समय ब्रह्मूरत का है तो आप देख लें आपके सुर्या कितने बजे निकलता है उससे डेड़ घंटे पहले का समय ब्रह्मूरत कहलाता है तो आप आपने जिस भी कंट्री में रहते हैं देश वी देश जहां भी आप रहते हैं वहां के सुर्या के उगने का समय आप चाहे गूगल पर ही चेक करके आप कर सकते हैं कितने बजे आपका सुर्या उदे होगा आपके देश में तो उसके डेड़ घंटे पहले का समय उस समय आपने बैठकर ये जो आपको हम आज बताएंगे इस ऐसे ही अपने करने हैं तो आप हर तरह की सुक्सुजदाएं और सद्ध्यात्म सभी चीज़ों को पा सकते हैं दोस्तों हर व्यक्ति के जीवन में किसी ना किसी चीज की कमी जरूर रहती है किसी को पढ़कर आगे बढ़ने की किसी को सरकारी जोब लगने की किसी को प्राइवट जोब लगने की किसी को MNC कंपनी में जोब लगना है किसी को अपना वेपार शुरू करना है किसी को वेपार को आगे बढ़ाना है आगे की पुजिशन लेनी है तो किसी को संसारिक जो है बच्चे चाहिए लड़की चाहिए लड़का चाहिए शादी करनी है इस तरह कि कई तरह की घर चाहिए कर्ज है बहुत सी चीजे उनको चाहिए होती है जिनकी वज़े से वन्चित रहने के कारण आसन तुष्ट रहते हैं किसी को धार्मिक चीज़ें भी चभी है वो अध्यातम में आगे बढ़ना चाहता है कॉंडिनी जागराउं करना चाहता है थर डाई ओपन करना चाहता है या एस्टर ट्रेवल करना चाहता है या उस परमात्मा से एक होना चाहता है आत्मा सक्षात करना चाहता है हर किसी की कोई ना कोई इच्छा है तो ये ब्रह्म मुरत का ही समय ऐसा होता है जिस समय सभी देवी देवता विच्रन कर रहे होते हैं सभी जगा उनकी उरजाएं व्याब्त होती हैं तो उस समय उनमें से जो सरस्वती माता है वो भी विद्देमान होती हों सबी जगा तो उस समय अगर आप ये ध्लान भजन करके इस सरह से अपनी विश्य मांगते हैं तो आपकी इच्छा पूरी हो जाती हो हमारे जो पूरवज हैं माता पिता थे हमारे दादी दादा नानी नाना या हमारे और भी पुराने रिशी मुनी जो थे वो ब्रहम मूरत में उठते थे उन्हें इस समय का पता था कि यही वो समय है जो स्वेम के लिए होता है जो हर तरह की शरीरिक, भोतिक, अध्यात्मिक हर चीज़ को पूर्ण करने में ये समय सक्षम है तो इस समय वो अलग लगे जो भी जिसकी इच्छाए होती थी वो इस समय उठकर उसी को खोलो करता था और आज भी आप देखते हो डॉक्टर लोग जब आप बिमार होते हो तो बिजुर्ग हो कि जब बिमार होते हो तो वो सभी को यही कहते हैं सुबा जल्दी उठा करो और ठोड़ा सैर किया करो वीपी मुटापा कैल सोल कम होगा तो वो सैर करने को बोल देते हैं सैर करने का में औरेशे होता है जब आप सुबा सुबा उठते हैं तो एक पॉजिटिव उर्जा वातावर में होती है कॉस्मिक उर्जा वातावर में होती है और जब आप बिल्कुल जल्दी छुबा उठकर उस समय आप उस उलर्जी को महसूस करते हैं उस उर्जा को भीतर लेते हैं तो वैसे ही आपकी कई बिमारियां दूर हो जाती है शरीर आपका फिट रहता है आपके शरीर में उर्जावान बनना शुरू हो जाता है जिसमें इस समय में आपकी चेतना का लेवल भी हाई होता है तो अगर आप भारत में रहते हैं तो इसमें तीन वज़ के च्छतिस मिनट पे आपका ब्रह मुहरत शुरू हो जाता है और ये साड़े पांच वज़े तक शुबा तक रहता है इस समय के बीच में आपने उठ जाना है आप चाहें बिस्तर में ही ध्यान के लिए बैठ जाएं या आप अगर बिस्तर से उठके भी बैठना चाते हैं तो आप कहीं भी अपना एक स्थान बना लें कमरे में या पूजा घर में जहां भी आपका दिल करें वहां पे आप अपने एक स्थान बना कर वहां पे आपने ध्यान करना है तो उसमें करना क्या है अपने धीमी सांस ध्यान रहे आपने लेनी है ज्यादा ना तो सांस तेज लेनी है और ना ही ज्यादा बिलकुल छोड़ देनी है बिलकुल हलकी सी स्वास भरनी है और हलकी सी छोडनी है means शांती का अंभग आपको अपोना चाहिए सांस आपकी सभावी कहोनी चाहिए जैसे आ रही है जान भूज़ कर उसे बदलने की कोशिश ना करे उस्वास में ही आपने ध्यान करना है नाम जब जो करना है आपने वो इसी तरह करना है नाम जब करे ध्यान करे अग्ये चक्र पर आपका ध्यान होना चाहिए उस्वासों को देखते देखते नाम जब करना है उसके हम विधी भी आत्री में आपको बताएंगे कि कैसे आपने करना है तो जैसे ही आप इस समय उठते हैं आपका शरीरी के तो शरीर ठीक रहेगा ही उर्जावान बनेगा ही साथ में जब आप इस समय जाप या अजपा नाम का जाप करते हैं तो आपका मुलाधार चक्र से ट्रोंग हो जाता है उसकी सिद्धी होने लगती है जिसमें आपको फिर लक्ष्मी और इनकी जो सिद्धियां होने शुरू हो जाती है जिससे आपके धन की समस्याइं भी खतम हो जाती है जिससे फिर अगर कर्ज है वो भी खतम हो जाएगा नई नई जॉब्स नई बिजनस के ओपर तुमके ऐसे मिलते रहेगे तो ये धन की समस्या भी अपकी खतम हो जाती है बस आपको नाम जब करते रहना है अपने आप सिल्धी हो जाएगी आपके भीतर सकरात्मक उर्जा कोस्मिक उर्जा का परवेश हो जाएगा और जहां भी आप फिर जाया करेंगे वहां भी आपका सकरात्मक उर्जा होने के कारण वहां का वातावर्ण भी पॉजितिव हो जाएगा जहां भी जाका बैठेंगे वहां वो भी अच्छा फील करेंगे आप तो अच्छा फील कर ही रहेंगे और अगर कोई और व्यक्ति है जो बिमार है उसके लिए भी आप इस समय का नाम जब करके एक जल को पानी को उर्जावान करके उसे दवाई में बदल सकते हैं उसे एनर्जेटिक वाटर बना कर उस अगर रोगी को पिलाते हैं तो उसको काफी रिलीफ मिलेगा रहत मिलेगी उसके भी वो रोगों से मुक्ट होना शुरू होगा उसके लिए आप जब भी जैसे हम आपको ध्यान करना बताएंगे वैसे करना है और सामने एक ग्लास पानी रख ले कांच के ग्लास में रखकर वो आप ध्यान करें वहीं पर ध्यान करते करते वो और्जा आप पे चारों तरफ जब कास्मिस और्जा पहलेगी तो उस ग्लास में उस पानी में भी वो और्जा पहुंच जाएगी तो जिस भी आप रोगी को वो जो चमत कर रही अपने जल बना लिया है एनरजेटिक जल बना लिया है वो उसको आप पिलाएंगे तो आप देखेंगे पॉजितिव उज़ा का जल जब उसके अंदर जाएगा तो रुबी ठीक होना शुरू हो जाएगा जो नाम जब है इसे प्रान जब भी कहते हैं जब यह आप नाम जब प्रान जब करते हो इसके लिए आपको कोई विदी विधान नहीं होता लेकिन अगर आप किसी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं तो उसके लिए विदी विधान होता है उसके लिए आपको प्रोपर पुजा पाठ के लिए बैठना होता है स्थान शुद्ध होता होना चाहिए रूप अगर बत्ती होनी चाहिए फिर मारा होनी चाहिए तब वो आप मंत्र को सिद्ध करोगे लेकिन जो नामजब है इसमें ऐसी कोई भी चीज आपको नहीं करने पड़ती तो दोस्तों नामजब कोई जैसे ही आपकी मर्जब है वैसे ही आप बैच कर नामजब कर सकते हैं करने के लिए आपको कोई ज़्यादा विधी बिधान की जूट नहीं है आप कहीं भी बैठके चाहे बिस्तर में बैठके ही चाहे आप कहीं नीचे बैठके जहां भी आपको सुज़ा जनक लगे वहाँ पर आप बैठ सकते हैं इसमें आपको नहाने, धोने की, मूँ धोने की, ब्रश करने की कोई जरूरत नहीं है आपकी मर्जी है तो कर लें अन्यथा वैसे ही आप बैठ सकते हैं बेड़ पर बैठे बैठे ही आप इसको कर सकते हैं तो पहले आपने उठकर करना क्या है आपने एक नाम जब कोई भी आप सेलेक्ट करने जो भी जिस भी आपका आपकी आस्ता हो जिस भी प्रमात्मा में गुरू में उसका आपने नाम जब करना है राम राम का नाम जब कर ले सत्नम वाहे गुरु का कर ले अल्ला हू का कर ले राधे कृष्ण का कर ले जो भी आपको सबसे बेस्ट लगे वो आप कर ले लेकिन जिसका ज़्यादा रिजल्ट हमें पता लगा है जो रिजल्ट आया है जावे पर साथकों में वो आया है राम नाम से तो इसको पहले करना कैसे है और फिर वो तीन बार क्या दोहनाना है वो भी आप समझे लें पहले आपने शुरू में जहां विया बैठ गें 15 मिनट तक आपने नाम जब करके उस एनर्जी को अपने नजदीग लाना है अपने भीतर लाना है उसको महसूस करना है उससे एक होना है जब एक हो जाएंगे तब हम वो तीन बार अपनी इच्छाएं बोलेंगे और फिर वो पूरी हो जाएगे करना कैसे है आपने जिससे बहुत जादा रिजर्ट आए हैं उस विधी को हम आप बताने जा रहे हैं कि कैसे जादा रिजर्ट लोगों को आए हैं तो उसके लिए आपने क्या करना है जब आपने स्वांस लेनी है और छोड़नी है इन दोनों में जाप करना है लेकिन कैसे करना है वो आज समय ले जैसे ही आप स्वांस उपर भरेंगे तो आपने राम नाम शुरू कर देना है वो दो बार चार बार दस बार जितनी बार भी ब राम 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 रा 17 वाहिगुरू का जाब करना चाहते हैं तो स्वास भरते टाइम 17 वाहिगुरू, 17 वाहिगुरू, 17 वाहिगुरू फिर जब स्वास छोड़ रहा है फिर 17 वाहिगुरू बस स्वास को आपने लेकिन देखते देखते ही यह नाब जाब करना है स्वास छोड़ते time, फिर सत्रम वाही गुरू, सत्रम वाही गुरू फिर स्वास भुरते time, फिर छुरू करना है तो यह आप job कर ले, 15 मिनट तक job कर ले अगर आप अजपा करना चाहते हैं तो आप अजपा भी कर सकते हैं मन ही मन में वो उचारन करें अन्यसा जाप कर ले उसके रिजर्ट बहुत ज़्यादा आ रहे है तो आपने इसे 15 मिनट तक पहले तो ये करना है 15 मिनट आपने रोज करना है आपकी इच्छा पहले दिन पूरी हो जाए दूसरे दिन पूरी हो जाए 21 दिन से पहले पहले आपकी इच्छा पूरी हो जाती है किसी किसी को एक ही दिन में हो जाती है तो आपने इसको 21 दिन कम से कम करना है अगर आपकी इच्छा बड़ी हो तो 21 दिन भी लग सकते हैं अचानल से कोई भी आपको ऐसी ऐसे बंदे मिलेंगे ऐसे परसन मिलेंगे उसे आपने पहँचानना है उन संगेतों को जानना है कि आपके इच्छा पूरी करने के लिए ये व्यक्ति आपको मिल रहा है ये व्यक्ति सिग्नल दे रहा है वुर्फ काम के लिए तो आपने पहँचान लेना है तो जैसे ही आप ये 15 मिनट का ध्यान करोगे इसे आप बढ़ावे सकते हो, 30 मिनट भी कर सकते हो तो आपने ऐसा ध्यान करने के बाद जब वो और्जा के साथ उस परमात्मा के साथ आप एक हो जाते हैं तब आपने इच्छा को अपने व्यक्ट करना है जो भी इच्छा आपको चाहिए आपने तीन बार फिर बोलने हो स्वास लेते टाइम फिर उस इच्छा को बोलेंगे और फिर स्वास छोड़ दे फिर स्वास भरें और फिर वो इच्छा दुबारा बोलने हैं फिर स्वास छोड़ दे फिर स्वांच को तीसरी बार भरना है और फिर उस सिच्छा को बोलके फिर स्वांच छोड़ देगे मैं सिच्छा को बोलना है चाहे आप बोल दे जेँ अपने मन है मन उसे बोल दे तब भी अप काम बन जाएगा यो ये आपने 15 मिनट के बाद ही ऐसा करना है जो अब ये नाम जब किया है वो चाहे 15 मिनट करें चाहे 30 मिनट कम से कम जरूर करें और सिर आप देखेंगे आपकी प्राथना उस प्रमात्मा के पास तुरंत ही पहुँच जाएगी और वो तो सारे ब्रमाड उसी का है उसी ने ये सब बनाया है तो उसी से आपने मांगा है तो उसके लिए तो कुछ आसमर्थ है ही नहीं कि आपको देना सके वो तो देने वाला है सभी को दिया है उसमें सारी स्रिष्टी ही उसी की है उसमें से आपको कुछ थोड़ा सा अंच चाहिए होता है वो तुरंत आपकी इच्छा पूरी करना है बस काम इतना है कि जुड़ना है तो जुड़ने का आपको मेथड हमने आपको बता दिया 15 मिनट जो आपने ध्यान नाम जब करना है उससे आपने जुड़ने के लिए करना है जुड़ने के बाद ही आपने अपना प्राथना अपना मैसेज अपनी इच्छा बूरी हो 15 मिनट समय लिजे अपने एक फोन कोल ट्राइ कर रहे हैं मिलाने के लिए और जब वो 15 मिनट हो जाएंगे तो आपकी कॉल कनेक्ट हो जाएगी तो आपने उसके बाद अपनी इच्छा को बोल देना है मिनस अपनी प्राथना को अपनी इच्छा को बोल देना है तीन बार एक एक करके तो वही इच्छा की पूरी हो जाएगी तो दोसो, इससे कईयों के इच्छा पूरी हो इंदिय आपने बस अपने पूरे घर्दे को प्रेम से घर्दे से भर कर, पुरा सरंडर कर कर और पूरी आस्ता के साथ में अब करें जिरूर आपके इच्छा पूरी हो Google तो दोस्तों अगर फिर भी कोई आपका प्रेशन हो तो आप हमें कमेट बोक्स में लिख सकते हैं और अगर आपने हमारे को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और बेल बटन को भी दबा दे और अगर हमारे फेस्बुक को और इंस्टाग्राम को अपने फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दिया है उससे आप फॉलो कर लें इसी के साथ हम विज़ा लेते हैं धन्यवाद